तो यार आज मैं आपको laptop बताऊंगा अगर आपने कोई भी heavy software यूज़ करना है एंड अगर आपका budget 50,000 है आपको मैं laptop बताने वाला हूँ तो बात करते हैं सीधा number 4 की number 4 की बात करते हैं लेकि number 4 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाता हूँ भी मैं आपको जितने भी laptop बताऊंगा वो video acting के लिए best होने वाले अगर आपने 4K भी try करना है आप कर सकते हो अगर आपने gaming करने है high graphic भी अगर आप gaming करना चाते हो आप normally easily कर सकोगे plus भी अगर आपको office work के लिए चाहिए student हो पढ़ते हो पढ़ाते हो आपके लिए best deal होने वाली अगर आपने off-line काम करना है जर्शेस बस्क्राइब अंगर आपने online classes क्लासिस लगानी है अपके लिए भी बहुत अगड़े होने वाल या है था creator काम करना या जिवर K करना प्रोग्रामिंग करने हैं कोडिंग करने उसके बाद भई अगर आपने कोई भी हावी सॉफ्ट ओर वी यूजगरं आप इसली नॉर्मली कर सकोंगे तो बात का सीधा नंबो फो की बात करें मैंने रखा है MI Notebook Horizon को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूं कि इनकी build quality प्लस इसका design वो बहुत जादा इसको suit करता है प्लस MI brand है प्लस भी अगर आपका कोई काम ऐसा है कि अगर आपने online classes लगाने है आपके लिए प्लस मैं आपको बता देना चाहता है अगर आपने वीडियो एक्टिंग करना है या creator काम करना है या developer काम करना है प्लस भी अगर आप gaming वगारा भी करना जाते हो आप कर सकते हो विकर्स आपको ग्राफिक कार की बात करूँ आपको MX350 2GB ग्राफिक कार मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते आप 10th generation के साथ देखने को मिलगा तो specification के according देखा जाए laptop पूरा loaded देखती को मिल जाता है मैं आपको main specification बता देता हूं थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं वाई तो यह डिस्प्ले की बातों को 14-inch Full HD display मिल जाते जो की anti-glate display और processor की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाते प्रस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाते ग्राफिक कार की बात करूँ आपको NVIDIA MX350 2GB देखने को मिल जाता है उप्रेनी जिस्टनों की बातों को Windows 10 मिल जाते हैं battery की बात करूँ आपको 10 hours का battery backup provide कर देता है price की बात करूँ आपको 51,000 के budget में MI notebook horizon देखने को मिल जाता है so that's why मैंने इसको number 4 पर रखा तो आप इस चीज़ को दियान में रखना कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता जो की सच में एक minus point आ जाता है तो आप देख लेना अगर आपको ये laptop जो है वो सही लगता है आप उसके और जा सकते हो गर आपको कोई requirement है कि आपको 8GB RAM minimum बहुत है या ये तो मैंने इसको number 4 पर रखा अभी आगे बात करते है number 3 की number 3 की बात करूं number 3 पर यार मैंने रखा Acer Aspire 5 को सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं अगर आपका प्रेड़ 50,000 से कम है तो ये laptop आपको 45,000 के budget में मिल जाता है 45,000 के budget में आपको specification पूरे loaded मिल जाते ह आपको बताते हैं तो हूँ सीधी बात करते हैं specification की तो यह डिस्प्ले की बातों को 40 इंच FHD प्लस दिस्प्ले मिल जाती जो की आई प्लेस पैनल डिस्प्ले प्रसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते है expendable आपको 512GB SSD देखने को मिल जा स्पीड बहुत बहुत स्लो होती है ठीक है अगर आप 2GB या 3GB की फाइल ट्रांसफर करते हो ना तो उसको यार आदा गंटा 40 मिन ऐसे लगते है लेकिन SSD में आपको यह चीज़ नहीं देखने को मिलेगी जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए अगर आप डाटा वगरा ज्यादा ट स्पैसिफिकेशन के साथ देखने को मिल जाएगा तो यह मैंने आपको बता दिये स्पार 5 के भी अगर मैं स्पैसिफिकेशन के कोडिंग देखा जो तो बहुत ज्यादा सही है बही आपको 45 तो के बजिट से लेके 50,000 के बजिट तक यह लैपटाप देखने को मिल जाते है तो बही अगर आपने ऑफिस बर के लिए चाहिए स्टूडंटों पढ़ते हो पढ़ाते हो अगर प्रोग्रामिंग करने है कोई हैवी साफ्वेयर यूज करना है वीडियो एटिंग करना चाहते हो या गेमिंग करना जाते हो आप इस फेक कर सकते है आपको 2GB ग्राफिक अर 8GB RAM मिल जाए जिसको आप upgrade कर जकते हो 16GB तक अगर आपने वीडियो एट्टिंग करने है तो भई मैं आपको recommend करना जाता हूँ आपने 16GB RAM के और minimum चल जाना उसको upgrade कर लेना आपके लिए ही benefit होने वाला अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो comment section में कमेंट कर सकते हैं जा मैं रोजे instagram पर मैं से कर सकते हैं मैं लिंक वगरा description box में दिया हुआ है अभी आगे बात करते है number two की तो अभी बात करते है number two की लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ number two and number one को दोनों को मैंने combine कर दिया प्रिकस दोनों ही laptop जो वह Acer की आउर से ही आता है इस budget range में Acer बहुत जादा सही कर रहा है तो मैं आपको बता देता हूँ दो laptops की बारे में मैं बात करूँ Acer Aspire 7 की and मैं बात करूँ Acer Nitro 5 की सबसे पहले मैं आपको दोनों के बारे में clear कर देता हूँ भी अगर आपको office work के लिए चाहिए अगर आपको gaming design नहीं चाहिए तो Acer Aspire 7 आपके लिए perfect deal हो सकता है बट अगर आपको gaming design चाहिए अगर आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता आपको specification loaded चाहिए का अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना है gaming करना है वीडियो acting करना है आपके लिए best होने वाला इस सर नीट्रोफाइब सौरी पहले मैं गलत बोली लगा था आपके लिए best हो सकता है इस सर नीट्रोफाइब आप जा सकते हो इस सर नीट्रोफाइ refresh rate के साथ आती तो 16 refresh rate यार average display होती है इतना तगड़ा भी नहीं कह सकता है इतना इसको गलत भी नहीं कह सकता है इस तीज को आप द्यान में रखना पर सैसर की बातों को i5 9th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती है अपको 32GB तक प्लस आपको 5GB SSD देखने को मि जाती ग्राफिक कार्ड की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाता हूँ प्लस आपको फिंगर प्रिंट वगारा भी देखने को मिलेगा बैंटरी की बात करूं आपको 7 hours का बैटरी बैकप पर वाइड कर देता है प्राइस की बात करूं इसका प्राइस आपको 50,000 से लेके 54,000 के बड़ को मिलेगा 3500HS के साथ ही का स्टोरेज की बातों को 8GB RAM मिल जाती है अपको 32GB तक कर सकते हो प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाती है बैंटरी की बात करूं आपको 6 hours का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता है प्राइस की बात मैंने आपको दोनों ही laptop के बता दिये मुझे पता है मैंने जो आपको laptop बता है उनका price जो है वो 50,000 से अपर चला जाता है तो यह अगर आप extra पी कर सकते हो तो मैं आपको कहना चाहता हूं आपके लिए यह दोनों laptop बहुत तगड़े होने वाले अगर आप extra थोड़ा सा भी कर सकते हो तो आप एसर निट्रो 5 के और जा सकते हो अगर आपको gaming design नहीं चाहिए तो इसर इसपार 7 आपके लिए पॉफेक्ट डिल हो सकता है अगर मतलब अगर आपका पज़िट 50,000 से भी कम है तो इसर इस पार 5 आपके लिए बैस्त डिल हो सकता है इस प्राइज रेंज म एसर लैप्टप बहुत ज़ादा तगरे है तो अभी मैंने आपको top four laptop बता दिया जो कि आपके लिए perfect deal हो सकता है अगर आप कोई भी हैविश रिफाभ़ यूज हो जाते हो पढ़ते हो पढ़ाते हैं और आपको मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खत्म अगर आपको मेरी कि चाहा को गदे सब्सक्राब विडियो को गड़े लाइक एंड इस्टागा पिगले फॉलो लिंक को गड़ा यारा को दिस्क्रेप्शिन बॉक्स में देखने को मिल जागा उसको चाहट कलना मिलते नाक्स्ट वीडियो में ने वीडियो को साथ तेंक यू